Hey friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग can can skirt बनाने वाले हैं। So let's get started. तो यहाँ पे हमने सेंटून का टोटल 3.5 मीटर फैब्रिक लेके उसे दो बार फोल्ड करके प्लेस कर लिया है। इसका एक साइड आपको यहाँ पे सारे ओपन मिल जाएंगे और इसके दूसरे साइड पे आपको सारे बंद पार्ट मिल जाएंगे। अब हम अपने कमर के मेज़रमेंट को 6.28 से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे मेरा डिवाइड करने पे आया 4.3 इंचेस। अब इसमें हमें 1 इंच एक्स्ट्रा ऐड कर लेना है क्योंकि हम यहाँ पे इलास्टिक डालेंगे। तो हम यहाँ पे 5.3 इंचेस पे रखते हुए निशान लगा लेंगे। आपको इस तरीके से 5.3 इंचेस पे रखते हुए एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है। अब आपने जहाँ पे निशान लगाया था उसके नीचे से हम अपनी लेंथ का निशान लगाएंगे। तो आपको अपनी टोटल लेंथ में से 1 इंच माइनस कर देना है। तो जैसे मेरी टोटल लेंथ थी 32.5, इसमें 1 इंच माइनस किया यानी 31.5। तो हम यहाँ पे 31.5 इंचेस पे निशान लगा लेंगे। अब हम अपने मेज़रमेंट टेप को एकदम ऊपर कॉर्नर पे रख के देखेंगे कि हमने जो निशान लगाया है वो कहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे मेरा 37 इंचेस पे आ रहा है। अब हम पूरे में 37 इंचेस लेते हुए निशान लगा देंगे। आपको इसी तरीके से अपने कपड़े में भी मार्किंग लगा लेनी है। अब हम सबसे पहले नीचे वाले मार्किंग की कटिंग करेंगे, then ऊपर वाले की। नीचे वाले पार्ट पे मार्किंग लगाते टाइम आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका कपड़ा थोड़ा सा कम पड़ जाएगा। उसके लिए आपको पहले नीचे वाले पार्ट की कटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो वेस्ट कपड़ा बचेगा उसके सीधे वाले साइड को आपको पकड़ते हुए जहाँ पे आपका कपड़ा कम पड़ा है उसके ऊपर हाफ इंचेस का रख देंगे इस तरीके से। अब हम फिर से अपनी मेजरमेंट टेप को ऊपर की तरफ रखते हुए 37 इंचेस पे पूरे में निशान लगा लेंगे और एक सर्कल ड्रॉ करके इसे कट कर लेंगे। Then इसके बाद हम लोग ऊपर जो हमने सर्कल बनाया उसकी कटिंग करेंगे। अभी जो हमने छोटे से पीस कट किए हैं उसके आपको 4 पार्ट मिल जाएंगे। और ये जो हमने बड़ा वाला पार्ट कट किया था यहाँ पे एक साइड में आपको जोड़ मिलेगा, आपको इसे भी अलग कर लेना है। अब आपको अपने स्कर्ट की सीधी साइड के ऊपर जो आपने यहाँ पे पार्ट कट किया था उसको इस तरीके से उल्टा प्लेस कर देना है। Then यहाँ से सिलाई लगा के जोड़ लेना है। हमने इसे जोड़ लिया है। अब हम अपने बच्चे तीनों साइड पे भी इसे जोड़ लेंगे। जोड़ लगाने के बाद हम फ्रंट के और बैक के पार्ट को एक के ऊपर एक रखते हुए दोनों साइड से सिल लेंगे। तो यहाँ पे हमने अपनी स्कर्ट में ऊपर की तरफ से सिलाई लगाते हुए आपस में जोड़ लिया है। अब हम नीचे की तरफ से इस तरीके से 24 इंचेस पे मेज़र करके यहाँ पे एक निशान लगा देंगे और पूरे में ऐसे निशान लगाते हुए हम एक सर्कल ड्रॉ कर देंगे।
अगर आप अपने कपड़े में ऊपर से ही फ्लेयर चाहते हैं तो आप यहाँ 24 इंचेस पे अपनी can can attach कर सकते हैं, बट इसका लुक बनने के बाद काफ़ी अच्छा नहीं आता है, इसलिए हम यहाँ से अपनी can can attach नहीं करेंगे। हमें 24 इंचेस पे अपनी can can attach नहीं करनी, इसलिए हम नीचे की तरफ से 16 इंचेस पे निशान लगाते हुए पूरे में एक सर्कल ड्रॉ कर देंगे और यहीं से अपनी can can attach करेंगे। आपको सेम ऐसे ही इसके पीछे वाले पार्ट में भी निशान लगा लेना है। यहाँ हमने पीछे भी निशान लगा लिया है। तो यहाँ पे हमने टोटल 4 मीटर can can ली है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले आपको इसकी विड्थ मेज़र कर लेनी है। तो यहाँ पे हमारी इसकी टोटल विड्थ आ रही है 40 इंचेस। अब आपको अपनी can can पे इस तरीके से 16 इंचेस पे मेज़र करते हुए निशान लगा लेना है। Then उसके बाद हम पूरे में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके इसे कट कर लेंगे। आपको 16 इंच पे निशान लगाते हुए 2 पट्टियाँ कट कर लेनी है। अब जो आपने can can की 2 लेयर कट की हैं उनको आपस में जोड़ देना है। Then उसके बाद अपने कपड़े की सीधी साइड के ऊपर आपको अपनी can can इस तरीके से प्लेस कर देनी है। आपको अपनी can can को अपने निशान के ऊपर रख देना है। Then हम यहाँ पे अपने बॉक्स वाले प्लेट्स बनाएंगे। तो आपको इस तरीके से पहले इसे फोल्ड करना है। Then इसके सामने की तरफ फेस करते हुए हम दूसरी प्लेट बना देंगे। आपको इसी तरीके से छोटी छोटी सी पास पास में प्लेट्स बना देनी है। इस तरीके से आपको सारी प्लेट्स को बनाते हुए इसके ऊपर जोड़ देना है। तो यहाँ पे हमने पूरे में अपने can can को इस तरीके से अटैच कर दिया है। अब आपको अपने can can के ऊपर एक और सिलाई लगा लेनी है। Then अब हम इसके ऊपर अपने बेल्ट अटैच करेंगे। अब हम अपने बचे हुए वेस्ट कपड़े में से एक इस तरीके की पट्टी निकालेंगे। Then इसमें से हम अपने बेल्ट कट करेंगे। तो आपको यहाँ पे बेल्ट की विड्थ 5 इंचेस रखनी है और इसकी लेंथ आपके स्कर्ट की जितनी भी लेंथ होगी उतनी रखनी है। तो यहाँ पे हमारी टोटल 39.5 आ रही थी, तो हम यहाँ पे 39.5 पे मार्क कर देंगे और यहाँ पे भी हम 5 इंचेस पे निशान लगा देंगे इस तरीके से। अब पूरे निशान को मिलाते हुए हम एक बॉक्स बना के इसे कट कर लेंगे। अब हम अपनी मार्किंग की कटिंग कर देंगे।
अब आपने जहाँ से अपने दोनों पार्ट को आपस में जोड़े थे वहाँ से थोड़ी दूर की इस तरीके से सिलाई खोल लेनी है। अब यहाँ से हम अपनी बेल्ट अटैच करेंगे तो आपको इसकी सीधी साइड के ऊपर अपनी बेल्ट को इस तरीके से उल्टा प्लेस करते हुए इसमें जोड़ लेना है। तो यहाँ पे हमने इसमें अपने बेल्ट को जोड़ लिया है। बेल्ट को जोड़ने के बाद अब हम ऊपर की तरफ से इसे पहले हाफ इंचेस इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। Then जहाँ पे आपने अपनी सिलाई लगाई थी उसके कपड़े के ऊपर इसे इस तरीके से रखते हुए पूरे में सिलाई लगा के जोड़ लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसमें अपने बेल्ट को जोड़ लिया है। अब इसमें हम अपनी इलास्टिक प्लेस करेंगे। तो आपकी जितने भी कमर है उसमें आपको 3 इंच माइनस करते हुए अपनी इलास्टिक को कट कर लेना है। तो हमारी कमर की लेंथ है 30 इंचेस और हमने अपनी इलास्टिक की लेंथ 27 इंचेस रखी है। अब इसमें हमें प्लेस करने के लिए आपको इसके एक कॉर्नर पे एक पिन अटैच कर देनी है। Then आपको अपनी इलास्टिक को इस लूप के अंदर प्लेस कर देना है। अब जिस साइड आपने थोड़ा सा इसे ओपन कर दिया था वहाँ पे आपको एक के ऊपर एक इसे रखते हुए सिल लेना है। तो यहाँ पे हमारा ऊपर का पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हमें नीचे की तरफ से अपने कपड़े को इस तरीके से अंदर की तरफ 2 बार हाफ इंच फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा के हेम कर लेना है। हमने अपने स्कर्ट को नीचे की तरफ से हेम कर लिया है।
हमारी can can skirt बनके तैयार हो गई है। अगर आपको लहंगे की वीडियो देखनी है तो लेफ्ट साइड के बॉक्स पे क्लिक कीजिए और अगर आपको क्रॉप टॉप की वीडियो देखनी है तो राइट साइड के बॉक्स पे क्लिक कीजिए। Bye bye.